हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dr Rujuta Rajguru, gynaecologist, Akot district, Akola, Maharashtra से। फीटल Heartbeat यानी कि बच्चे की धड़कन की ये पूरी सीरीज में हम कवर करने वाले हैं कि आपके बच्चे की धड़कन सबसे पहले कितने वीक्स ऑफ gestation पे यानी कि कितने हफ्ते हो जाने के बाद आ जानी चाहिए, नॉर्मल Heartbeat बच्चे की कितनी होनी चाहिए, क्या हम बच्चे की धड़कन के ऊपर से पता लगा सकते हैं कि गर्भ में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की, क्या इसके पीछे कोई साइंटिफिक रिसर्च हो चुका है और क्या इसके रिजल्ट्स क्या है, ये भी मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ। और बच्चे की धड़कन अगर स्पेसिफिक वीक्स ऑफ gestation तक नहीं आती है तो उसके क्या रीज़न होते हैं, उसके क्या कारण होते हैं और ऐसे सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए। और बहुत से बार ये भी पूछा जाता है कि मैम बच्चे की Heartbeat अगर नहीं दिखाई दे रही है तो 10 टू 15 डेज बाद बहुत से बार सोनोग्राफी का एडवाइस किया जाता है, तो ये ड्यूरेशन में हमें क्या करना चाहिए, बच्चे की Heartbeat लाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। सो ईच एंड एवरीथिंग, आपके हर सवाल का जवाब ये पूरे सीरीज में आपको मिल जाएगा। सो, सबसे पहले आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर स्पेसिफिक ड्यूरेशन ऑफ वीक्स तक के आपके बच्चे की धड़कन नहीं आती है तो इसके क्या रीजंस हो सकते हैं। सो, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि टोटल ड्यूरेशन ऑफ pregnancy जो होता है वो 40 वीक्स का होता है। और जब भी आपका यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट, जब भी आपके पीरियड्स मिस हो जाते हैं उसके बाद आप करते हो तो ऑलरेडी आपके pregnancy के 4 वीक्स कंप्लीट हो चुके होते हैं। जी हाँ, यानी कि अगर आपकी 20 टू 30 डेज़ की साइकिल है तो 14 डेज़ के अराउंड आपका ओव्यूलेशन होगा, उसके बाद में फर्टिलाइजेशन और 7 टू 8 डेज़ में आपका इम्प्लांटेशन हो जाएगा। इम्प्लांटेशन होने के बाद जो बीटा एचसीजी हार्मोन सिक्रेट होता है आपके बॉडी में, ये इसकी वजह से आपके पीरियड्स मिस हो जाएंगे और यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट या फिर सीरम बीटा एचसीजी यानी कि ब्लड का अगर हम प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं, बीटा एचसीजी का टेस्ट करते हैं तो वो पॉजिटिव आ जाएगा। सो, जब आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाता है यानी कि 4 वीक्स ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके होते हैं, उसके बाद में फिफ्थ वीक के अराउंड आपके जो फीटस है उसका हार्ट के 4 चैम्बर्स ऑलरेडी फॉर्म हो चुके होते हैं। और सोनोग्राफी पे हमें क्या दिखाई देता है, तो सोनोग्राफी में हमें बच्चे का घर तो दिखाई देता है और इवन योक सैक भी दिखाई देती है। और 6 वीक्स के अराउंड आपका बच्चा यानी कि एम्ब्रियो या फिर फीटल पोल हमें सोनोग्राफी पे दिखाई देना चाहिए। और यही वक्त है कि फीटल पोल और Heartbeat हमें 6 वीक्स के अराउंड दिखाई या सुनाई देनी चाहिए सोनोग्राफी के ऊपर। सो नॉर्मली तो ऐसा होना चाहिए, बट बहुत से बार क्या होता है कि इरेगुलर पीरियड्स अगर आपके हैं तो नो डाउट जो अगर आप सस्पेक्ट कर रहे हैं कि आपके 6 वीक्स हो गए हैं, अभी तक के पीरियड्स नहीं आ चुके हैं और फेंट पॉजिटिव प्रेगनेंसी टेस्ट दिखा रहा है, बट मे बी आपके पीरियड्स लेट रह चुके हैं, तो ये जो फीटल पोल है और ये Heartbeat है ये हमें लेट दिखाई दे सकती है। यानी कि 14 डेज़ के अराउंड ओव्यूलेशन होना चाहिए, but may be last cycle में सेवनटीन्थ या एटीन डे के अराउंड आपका ओव्यूलेशन हो चुका है, फिर इसकी वजह से इम्प्लांटेशन भी लेट होगा। सो इसकी वजह से जो बेबी का ग्रोथ प्रोसेस है वो भी लेट लेट होगा, बट ऊपर से हमें ये दिखाई नहीं देता है, हमें समझ में नहीं होता है कि एक्चुअली एग्जैक्टली फर्टिलाइजेशन कब हुआ है, एग्जैक्टली कब एम्ब्रियो इम्प्लांट हो चुका है।
तो ऐसे केसेस में जिसे हम कहते हैं डिलेड कंसेप्शन, यानी कि शायद ये प्रेगनेंसी नॉर्मल है बट फिलहाल हमें जो हम सिक्स वीक्स समझ रहे हैं वो सिक्स वीक्स नहीं है, मे बी अभी फोर वीक्स ही हो चुके हैं प्रेगनेंसी के, क्योंकि कंसेप्शन डिलेड हो चुका है, यानी कि ओव्यूलेशन लेट, फर्टिलाइजेशन लेट और इम्प्लांटेशन लेट हो चुका है। सो, ऐसे केस में आपके डॉक्टर आपको टेन टू फिफ्टीन डेज के लिए वेट करने की एडवाइस करते हैं। सो, ये टेन टू फिफ्टीन डेज में आपको पैनिक नहीं होना है। मोस्ट ऑफ द केसेस में, most of the cases delayed conception के ही होते हैं। टेन टू फिफ्टीन डेज में फीटल पोल और हार्ट बीट दोनों आ जाते हैं। सो, उसके बाद में आपके डॉक्टर कहते हैं कि हम प्रेगनेंसी अच्छी है और जो मेडिकेशन आपको प्रिस्क्राइब की है वो आपको कंटिन्यू करना है। बट बहुत से बार क्या होता है, अगर टेन टू फिफ्टीन डेज बाद भी बहुत से कपल के साथ ऐसा होता है कि फीटल हार्ट बीट या फिर फीटल पोल नहीं आता है, ये एक या दो बार ऐसा होता है तो वो नॉर्मल बात होती है। बट अगर ये बार बार अगर होता है तो मोस्ट कॉमन रीज़न जो होता है वो होता है एटी टू नाइन्टी परसेंट केसेस में genetic problem, right. So genetic problem होने की वजह से, यानी कि पेरेंट्स तो नॉर्मल है बट जो एग और स्पर्म यानी कि बीज और शुक्राणु फॉर्म हो रहे हैं उसमें उसमें ही जीन्स में प्रॉब्लम आ रहा है, क्रोमोसोम में ब्रेक हो रहा है, जीन्स एडिशन हो रहा है या फिर डिलीशन हो रहा है, ऐसा कुछ भी अगर होता है तो क्रोमोसोमल एबनॉर्मलिटी बच्चे में आएगी। और नेचर का मैकेनिज्म होता है कि जो अनहेल्दी चीज़ है वो आगे कंटिन्यू नहीं हो पाती है, तो इसीलिए Early Pregnancy में ही फीटल फॉर्मेशन नहीं होता है और बच्चे की धड़कन भी इवन टेन टू फिफ्टीन डेज जो इनिशियल स्कैन हमने किया है वो टेन टू फिफ्टीन डेज बाद भी हार्ट बीट नहीं आती है। So take home message from today's video is, अगर सिक्स वीक्स के अराउंड आपका फीटल पोल या हार्ट बीट नहीं दिखाई देती है तो डोंट गेट पैनिक। आपके डॉक्टर आपको टेन टू फिफ्टीन डेज के लिए नो डाउट एडवाइस करेंगे कि आपको रुकना चाहिए। टेन टू फिफ्टीन डेज बाद भी अगर फीटल पोल और हार्ट बीट नहीं दिखाई देता है तो दिस इज़ एन इंडिकेशन कि ये फेल्ड प्रेगनेंसी है, तो वो गोली देके या फिर डीएनसी यानी कि सर्जिकली अबॉर्ट करके वो प्रेगनेंसी टर्मिनेट की जाएगी। ये अगर एक या दो बार ऐसा होता है तो ठीक है, बट तीन या तीन से ज़्यादा बार, चार बार, पाँच बार ऐसा होता है तो नो डाउट आपको थर्ड टाइम के बाद ही डिटेल इन्वेस्टिगेशन करवा लेने चाहिए। जेनेटिक मेकअप पेरेंट्स का देख लेना चाहिए कि एक्चुअली जीन्स में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अगर जीन्स जेनेटिक प्रॉब्लम है तो हम ऊपर से कुछ भी नहीं कर सकते हैं। सो ये डिटेल्ड इन्वेस्टिगेशन अगर तीन से ज़्यादा बार आपका एबॉर्शन हो रहा है या फिर फेल्ड प्रेगनेंसी हो रही है तो हमें कर लेना चाहिए। So I hope this information was helpful to you. अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगे तो आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में इसे ज़रूर शेयर कीजिए और ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना न भूलें।